नमस्ते दोस्तों, जय संतोषी माता। बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे channel easy life with Shikha में। दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि संतोषी माता के व्रत में कौन-कौन से फल खाए जाते हैं और कुछ ऐसी चीज़ें भी मैं आपको बताऊंगी जो हमको खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, लोग पूछते हैं कि मैम ये चीज़ खा सकते हैं, इन चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सारी जानकारी के लिए वीडियो में आखिरी तक बने रहिए। दोस्तों, जो भी संतोषी माता का व्रत करते हैं वो लगभग सभी जानते होंगे कि संतोषी माता को खट्टा पसंद नहीं और इस दिन खट्टा नहीं खाया जाता है, ना ही खट्टी चीज़ों को हाथ लगाया जाता है। दोस्तों, संतोषी माता के व्रत में कौन से फल नहीं खाने चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। संतरा खट्टा होता है, अंगूर खट्टे होते हैं, कीवी खट्टा होता है, अनानास, स्ट्रॉबेरी, ये सभी खट्टे फल हैं। यहाँ तक कि सेव फल भी हमें नहीं खाना चाहिए। अनार, नाशपाती, आम, ये सभी खट्टे फल हैं, इनको भी नहीं खाना चाहिए संतोषी माता के व्रत में। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि संतोषी माता के व्रत में आप सिर्फ केला खाइए। केले के अलावा अगर आप कुछ खाना चाहते हैं तो आप तरबूज और खरबूजा खा सकते हैं। पपीता खाने में खट्टा नहीं लगता है, लेकिन ऐसा मानते हैं कि पपीते में विटामिन सी काफ़ी हद तक पाया जाता है। चीकू भी आप संतोषी माता के व्रत में खा सकते हैं, लेकिन थोड़ा विटामिन सी इसमें भी पाया जाता है। तो आपको संतोषी माता के व्रत में केला, तरबूज और खरबूजा, इनके अलावा अगर आप कुछ ना खाएं तो बहुत ही अच्छी बात होगी। कई लोग मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि मैम हमने मार्केट से पेड़ा लाकर खा लिया, कलाकंद खा लिया और बर्फ़ी खा ली, छेने का ये खा लिया, पनीर की सब्ज़ी खा ली। तो याद रखिए, छेना बनता है दूध को फाड़ कर और दूध में फाड़ने के लिए डाला जाता है नींबू, और नींबू खट्टा होता है। तो दूध को फाड़कर जो भी चीज़ें बनाई जाती हैं जैसे कि पनीर, छेना वगैरह, उनकी कोई भी चीज़ आप संतोषी माता के व्रत में नहीं खा सकते। और मैं तो कहूँगी कि आप संतोषी माता के व्रत में जो भी खाएं घर का बना हुआ ही खाएं, क्योंकि अगर हम मार्केट से कोई मिठाई लाते भी हैं, पेड़े भी लाते हैं, तो भी हमें नहीं पता कि उन्होंने खट्टे हाथ लगाए हैं उसके अंदर या कैसे हाथों से उन पेड़ों को आ, स्टोरेज किए हुए पेड़ों में से निकाला है। संतोषी माता के व्रत में आप जो भी फलाहार करें घर का बना करें। घर का बना हलवा, सिंगाड़े के आटे का हलवा बना सकते हैं आप, क्योंकि मेरे हिसाब से तो सिंगाड़ा खट्टे फल में नहीं आता है। आप और जानकारी प्राप्त कर लें। आलू का हलवा बना सकते हैं, लौकी का हलवा बना सकते हैं और मूंगफली के दाने और आलू को फ्राई करके, मतलब हल्के से घी में उनको तलकर उसमें शक्कर डालकर और ऐसे भी खा सकते हैं।
साबूदाने की
खीर खा सकते हैं। और मेरे चैनल पर संतोषी माता के व्रत और उद्यापन के लिए जो रेसिपीज़ वाली थाली अपलोड है, जिसका वीडियो, उसके लिए मुझे किसी ने बोला था कि आपने खीर में इलायची डाली है तो इलायची खट्टी चीज़ों में आती है। देखिए, मैं ऐसा नहीं मानती, इलायची खट्टी चीज़ों में नहीं आती है। हाँ, इलायची कहीं कहीं पर खटास का काम कर जाए हो सकता है, क्योंकि इलायची में कुछ ऐसी चीज़ होती है जो चीज़ों को गला देती है। अगर हम केले के भरे हुए ट्रक में दो चार इलायची डाल दें तो आप देखेंगे कि जो केले हैं, ट्रक भर के केले, वो सारे केले गल जाएंगे। तो ऐसा कुछ केमिकल रिएक्शन होता है, लेकिन इलायची खट्टी चीज़ों में नहीं आती है। और छोले की सब्ज़ी के लिए मुझे किसी ने बोला था कि आपने उसमें बेकिंग सोडा डाला है, वो भी खट्टा होता है। तो मैं भी, मैं वो भी नहीं मानती, क्योंकि बेकिंग सोडा खट्टी चीज़ों में नहीं आता है। वो कोई केमिकल रिएक्शन है जिसके कारण चीज़ें सोडा डालने से फूल जाती हैं। कुछ केमिकल होता है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो मत डालिए, साधारण आलू की सब्ज़ी भी बना सकते हैं, छोले की सब्ज़ी छोड़ दीजिए। तो ध्यान रखिए, व्रत में हमें ज़्यादा से ज़्यादा घर की बनी चीज़ें ही इस्तेमाल करना है। इसके अलावा दोस्तों, मुझे किसी ने पूछा था कि संतोषी माता के व्रत में बिस्किट खा सकते हैं। अब आप बताइए, व्रत में बिस्किट कौन खाता है? बिस्किट का मतलब गेहूँ, और व्रत में अनाज कोई भी नहीं खाया जाता है। और स्पेशली संतोषी माता के व्रत में तो आप घर का बना हुआ ही खाएं। फलों फलों को खाते समय विशेष ध्यान रखें, कोई भी फल खाते समय विशेष ध्यान रखें कि खट्टा ना हो कोई फल और ना ही खट्टी चीज़ों को हाथ लगाएं। तो दोस्तों, ये थी संतोषी माता के व्रत में खाने पीने से लेकर संबंधित जानकारियाँ। लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं, बहुत क्वेश्चन करते हैं, तो मैंने सोचा कि मैं एक वीडियो ही बना देती हूँ कि कौन से फल खाना चाहिए कौन से नहीं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, बहुत हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकॉन ज़रूर दबा देना ताकि आपको इसी तरह की और भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माँ संतोषी।